हलो नमश्कार और वेडियो मेरी आवाज 2.0 तो शाम के साथ बज़ गए हैं और वक्त हो चला है आज की कहानी का आज की कहानी सिर्फ एक कहानी नहीं यह ऐसे बच्चों की आत्मकता है जो अलग-अलग सिच्वेशन्स में खुद को एड़ेस्ट करकर चले है अपने जीवन पत पर अपनी प्रग्रती की और स्वयम के मोटिवेशन से आगे बढ़ते हैं हमारी पहली कहानी का बच्चा एक मिडल क्लास फैमिली से है जिसके फादर टीचर थे और बच्चा बच्चपन में एक डॉक्टर बनना चाहता था पापा ने उसकी इस सिच्चा को स्वीकारा क्योंकि पेशे से पापा अध्यापक थे और जानते थे कि बच्चे को उसकी पसंद का काम करने दिना चाहिए इसलिए एक मेडिकल कोर्स में उस बच्चे को दाखिला करा दिया गया परंतु इच्चा और बास्तिविक्ता में जो यह बहुत अंतर होता है और जैसे जैसे समय बीटा गया बच्चे को लगने लगा कि दुनिया में कितनी बिमारियां हैं कितने दुख हैं कितनी परिशानियां हैं जिसकी वज़े से वह अब दुखी रहने लगा था उसका मन उचाट होने लगा था और एक दिन उसने यही बात अपने पिता से डर्ते डर्ती साजा की तो पिता ने खुले दिल से इसका निर्णे का स्वागत किया और उसको वापस बुला लिया इसके बाद बच्चे ने BSC करी, MSC करी, BAE किया और बतावर बायलोजी लेक्चरार 36 गड़ के ट्राइबल एरिया में अपनी पहली पोस्टिंग पाई उसकी पोस्टिंग एक ऐसी जगे हुई, एक ट्राइबल एरिया था जहां बच्चे साइन्स लेने से डरते थे जहां कि बच्चे सुबह की प्रेयर ठीक से नहीं कर पाते थे और परिक्षा के नाम पे रिजल्ट केवल 30 या 40 परसेंट रहता था वहां अपनी महनत और लगन के दम पर रिजल्ट 60 से 80 परसेंट आने लगा था और ऐसा इसलिए संभभ हो पाया कि उस बच्चे को जो की अब एक भायलजी लेक्चरार था उसको अपने काम में आनन्दा रहा था उसने अपने स्तर से अपने विद्याले में स्मार्ट क्लास का संचालन किया अपनी मेहनत से उस आदिवासी इलाके के बच्चों में विज्ञान पढ़ने की लालसा जाकरत करी उनको प्रेरित किया और इन टीचर का नाम है श्री हरीश शंद्र बर्माजी जो सूरजपूर 36 गड़ से है दूसरी कहान ये कैसे बच्चे की है जो बहुत ही गरी परिवार से आता है जिसका चहरा बच्पन में एक दुरगटना में जल गया था दुरगटना ये किसी के बस में नहीं होती अगर होती तो कोई नहीं चाहता कि उसके जीवन में कोई दुरगटना गटे वह बच्चा धेरे धेरे जैसे बड़ा हुआ वह जहां भी जाता उसके चेहरे को देखकर लोगबाग आपस में यही बितियाते कि यह जरूर यह बच्चा बहुत शरार्ती चोर यह उचका रहा होगा जब भी ऐसे शब्दों को उस बच्चे की कानव में आते तो उसे बहुत बुरा लगता है लेकिन जिन बच्चों में आगे बढ़कर काम करने की अपने स्वाभिमान की प्रिड़ना सुन से जागरत होती है कभी दुनिया की बातों में घबरा कर अपने माग से विचलित नहीं होते है उस बच्चे के लिए भी ऐसे शब्दों ने मोटिवेशन का ही काम किया शरीफ और आग्यकारी वेब बच्चपन से था लेकिन अब दुनिया को कुछ कर दिखाने की तमना जुनून उसमें हद से जाद हो गया था बच्चा दिन में पढ़ाई करता और शाम को मजदूरी करता दिन रात उसके कानों में वही शब्द गूंचते थे और उसको प्रिरित करते थे कि उसे इस दुनिया को कुछ ऐसा करके दिखाना है जिससे उसके चहरे को से उसको ना आका जाए वह अपनी मेहनत से ही अपनी ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन करता चला लिया और एक सरकारी अध्यापक के रूप में उसने जीवन का नया अध्याय शुरू किया जिस भी विध्याले में आज इसकी पोस्टिंग होती है और इनके अपने भी गाउं में सब जगे एक छोटे बच्चे से लेकर एक बुजर्ग व्यक्ति तक आज मिसाल देता है इनकी मेहनत की और अपने बच्चों को इनका अनुकरन करने की प्रेणना देता है ये हैं श्री राजू साहू जी चत्यसकर से जिन्होंने ये साबित कर दिया कि बहारी, रंग, रूप, आत्मिक, सुंदर्ता, लगन और होसले के सामने कुछ भी नहीं है अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैंने इन दो अध्यापिकों की कहानी आपको क्यों सुनाई जाने और अंजाने अपने बच्चों पर, अपने समाज के बच्चों पर जाने क्या-क्या प्रेशर बना देते हैं बिना ये सोचे समझे की बाल मन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा हरिशन जी के जीवन से हमें यह सीख मिलती है कि जिस काम में आप आनंद लेते हैं उस काम में आप अपने आप उचाईयों को छूवी लेते हैं और राजू साहुजी के जीवन से हमें यह सीख मिलती है कि अपने बच्चों के रंग रूप, लंबाई, चोड़ाई, त्यादी को कभी कोई महत्व नहीं देना चाहिए यदि कुछ देना चाहिए तो केवल और केवल जिन्दगी में उनका साथ, उनका विश्वास और सही मार्क पर आगे बढ़ने की प्रिर्णा प्रतेक बच्चे में एक प्रतिभाची भी है, टैलेंट शिपा है, उसे अपने प्यार और सकरात्म कूर्चा आगर आप देंगे तो प्रतेक बच्चा निखर कर समाज और देश की प्रगती में सहायक बनेगा तो चलिए आज इतना ही और बाकी कल फिर मिलते हैं रिडि मेरी आवाज पे तो आप सुनते रहे हैं रिडि मेरी आवाज 2.0